नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आज ले रहा हूं एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक, जी हां, Name-Plate के बारे में। कहाँ हो Name-Plate, किस कलर की हो, किस दिशा में हो, किस ऊंचाई पर हो और किस चीज़ की बनी हो। Name-Plate में भी छुपा होता है हमारा भाग्य, क्योंकि वो जो है हमारे ऑरा को, हमारे मुख्य द्वार के ऑरा को वहीं पर बदल देती है नेगेटिव से पॉजिटिव में। आज इसी पर चर्चा करेंगे। अगर जानना चाहते हैं इसके बारे में डिटेल से तो चलते रहिए मेरे इस वीडियो पर आखिर तक और आपको बताऊंगा इसके बारे में बारीकियां।
देश विदेश में Dr Anand Bhardwaj एक पॉपुलर सेलिब्रिटी के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। डॉक्टर भारद्वाज विश्व के highest qualified Vastu consultant. Vastu consultancy के क्षेत्र में विभिन्न संस्थाओं, मंत्रियों, विशिष्ट व्यक्तियों, अधिकारियों और संतों से 200 से भी ज्यादा अवार्ड से सम्मानित और सुशोभित। Dr Anand Bhardwaj यानी वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया।
खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से पूछे कि बता तेरी रजा क्या है। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant. और आज जो मैंने ये दो लाइनें बोली हैं, जी हाँ, ये तकदीर के बारे में है। किस तरह से आपका जो घर के बाहर का मुख्य द्वार है जिस पर लगी हुई है आपकी Name-Plate, कैसे ले जाती है आपको ऊंचाइयों तक और कैसे गिरा सकती है वो नीचे अगर सही लगी हुई ना हो, सही कलर में हो, ना हो और सही दिशा में ना हो। जानना चाहते हैं तो मेरे इस वीडियो पर चलिए आखिर तक। जी हाँ साथियों, कहते हैं कि हर चीज़ जो है दुनिया में जितनी भी चीज़ें होती हैं उसका अपना अपना कोई ना कोई महत्व होता है। जी हाँ, हमारे माथे पर लिखी होती है हमारी किस्मत, तकदीर लिखी है हमारे माथे पर। और माथा क्या होता है? हमारे घर का माथा होता है हमारा मुख्य द्वार, हमारा एलिवेशन, हमारा फ्रंट एलिवेशन, जहां से अपने घर में हम एंटर करते हैं। साथियों, मुख्य द्वार और उसके आसपास का जो डेकोरेशन है, जो कलर है वहाँ पर, जो टेक्सचर यूज़ किया है, क्या-क्या लगा रखा है वहाँ पर, फूल बेलें बनी हैं, पत्तियाँ बनी हुई हैं, वहाँ पर आपकी Name-Plate लगी हुई है। ये सब चीज़ें मिलकर डिसाइड करते हैं हमारे भाग्य को, क्योंकि हमारा जो भाग्य है वो लिखा होता है हमारे माथे पर, और माथा है हमारे घर का मुख्य द्वार। जी हाँ, आपके मन में जो आपने नया घर बनाया है या पुराना घर भी आपका है, उसमें रेनोवेशन कर, कर रहे हैं, ये आदिकाल से, बहुत पुराने समय से एक पहचान के लिए हर कोई अपने घर के बाहर Name-Plate लगाता है। जी हाँ, Name-Plate के ऊपर उसका नाम लिखा होता है, घर का नंबर लिखा होता है, बहुत कुछ लिखा होता है। ध्यान देना, ये बहुत सेंसिटिव विषय है साथियों, जरा सी भी गलती हुई तो वहीं से आपके पेपर के नंबर कटने शुरू हो जाएंगे। साथियों, जब हम Vastu की बात करते हैं, कभी क्लेम नहीं करते इस बात का, कभी दावा नहीं करते कि आपने ये कर दिया तो आपकी किस्मत बदल जाएगी। हाँ, ये भी एक तरह से एग्जाम है, छोटे-छोटे क्वेश्चन पेपर इसमें आते हैं आपके पास। हर क्वेश्चन का कोई क्वेश्चन दो नंबर का, कोई पाँच नंबर का, कोई दस नंबर का होता है। तो जो आपकी Name-Plate है ये भी एक दस नंबर का सवाल है जो कि आपको आपके जीवन में दस नंबर दिलाएगा सौ में से। साथियों ध्यान करें कि आपके घर में जो भी मेंबर सबसे ज़्यादा जिसकी हाइट है उसकी हाइट से ज़्यादा ऊपर आपने Name-Plate लगानी है। कोशिश करें कि सबसे ऊपर आपका जो घर का नंबर है और घर का जो नाम है वो ऊपर लिखा जाए। साथियों अगर आपका घर उत्तरमुखी है, मान लिया आपका घर नॉर्थ में फेस करता है, तो वहाँ पर जो Name-Plate आप लगाएंगे, ध्यान करना उसका कलर कभी भी रेड नहीं होना चाहिए, लाल नहीं होना चाहिए, क्योंकि रेड कलर जो है वो अग्नि को यानी फायर एलिमेंट को शो करता है। वहाँ पर यूज़ करेंगे आप लाइट येलो कलर की Name-Plate या वाइट कलर यूज़ कर सकते हैं उसमें आप। ब्लू कलर की नहीं करना। वैसे तो नॉर्थ का जो कलर होता है ब्लू होता है, पर ध्यान करना ब्लू जो है इस मामले में जब हम बात करते हैं Name-Plate की तो पॉइजन का काम करता है, ब्लू कलर यूज़ नहीं करना, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपने जो है अपने घर की Name-Plate कहीं लगानी है और आपने घर को एक नाम दिया हुआ है, नाम क्यों देना पड़ता है? मान लिया आपके घर का जो हाउस नंबर है उसके जो नंबर्स हैं, सपोज के नंबर चार है, नंबर आठ है, चार नंबर आठ नंबर साथियों 95% लोगों को सूट नहीं करता अनलेस एंड अनटिल कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो चार या आठ हो। चार और आठ अगर होता है तब सूट कर सकता है, सकता है बोल रहा हूं मैं, ये नहीं कि करेगा। इनके लिए भी अच्छे नंबर होते हैं, छः नंबर होते हैं इसके लिए, और भी नंबर होते हैं, वो मेरी वीडियो अलग से बनेगी न्यूमरोलॉजी के बारे में, अंक ज्योतिष के बारे में। अब अगर आपके घर का नंबर ठीक नहीं है तो आप प्रयास करें कि उस नंबर को, घर का नंबर जो है वो Name-Plate के ऊपर छोटे से छोटा लिखा जाए। It should be as small as possible. और आपका जो नाम है, घर का जो नाम है या आपका अपना नाम है, उसको आप बड़े-बड़े अक्षरों में लिखें। अगर आपका घर ईस्ट फेसिंग है, पूरब में मुख करता है, वहाँ पर भी आप येलो कलर की Name-Plate लगा सकते हैं, बहुत अच्छी रहेगी। इसके अलावा अगर आपका घर साउथ फेसिंग है तो आपको रेड कलर की बैकग्राउंड जिसका होना चाहिए रेड, वो ज़्यादा अच्छी रहेगी आपके लिए Name-Plate. अगर आपका घर वेस्ट में है तो वेस्ट वाले में लाइट ग्रे, बहुत हल्का सा ग्रे यूज़ कर सकते हैं। मेटालिक जितने कलर होते हैं, गोल्डन, सिल्वर और ब्रॉन्ज, वेस्ट में बहुत अच्छे होते हैं। शनि की दिशा होती है, मेटल की दिशा होती है साथियों, काम करेंगे। अब उसके ऊपर अल्फ़ाबेट कैसे लिखे जाएं, उसके जो अक्षर हैं कैसे लिखे जाएं। आपने सुना होगा बहुत बार कि उस आदमी का नाम इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में लिखा गया, याद आया होगा आपको।
स्वर्ण अक्षरों का मतलब क्या होता है? गोल्डन अल्फ़ाबेट्स के अंदर। जी हाँ, आप समझ गए कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। कोशिश करो कि आपकी जो भी Name-PLATE आप लगा रहे हैं घर के ऊपर, उसके ऊपर आप जो है आप कोई भी गोल्डन कलर यूज़ करें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। सिल्वर कलर भी यूज़ कर सकते हैं। आजकल अल्फ़ाबेट आते हैं बने हुए, पीतल के बने हुए आते हैं और सिल्वर कलर के आते हैं। तो जो मेटल के जो उनसे कलर्स होते हैं, ये सब के सब खास तरीके से गोल्डन कलर ज़्यादा अच्छा रहता है। साथ ही आमतौर पर लोग जो है अपने घर के बाहर, मैंने देखा है बहुत सारी सेवेंटी, एटी, नाइन्टी परसेंट केसेस के अंदर जो नाम लिखा जाता है वो ब्लैक अक्षरों से लिखा जाता है, काले अक्षरों से लिखा जाता है। अवॉइड करो, हो सके तो इसको भी आप गोल्डन सिल्वर कलर से लिखें या और जो अच्छे कलर्स होते हैं उनको यूज़ करें, ब्लैक कलर को अवॉइड करें। लेकिन किसी किसी के लिए ब्लैक कलर बहुत ज़्यादा सपोर्टिव होता है। जिनके लिए शनि सपोर्ट करता है, जिनके लिए सैटर्न सपोर्ट करता है, उनको जो ब्लैक कलर के अक्षर सपोर्ट करते हैं। पर फिर भी उनके लिए भी अच्छा रहेगा कि वो लोग गोल्डन कलर यूज़ करें, जैसे पीतल के बने हुए होते हैं, या फिर कहीं पर एनग्रेव करते हैं, या कहीं पर जो है कोई ऐसे मतलब एचिंग से नाम, नाम लिखा हो जिसका कलर जो है अंदर आपने गोल्डन कलर आपने भरा हुआ है या सिल्वर कलर आपने भरा हुआ है, ज़्यादा अच्छा रहेगा साथियों। plastic की, मैं फिर रिपीट करता हूँ, plastic की Name-PLate नेगेटिव होती है। plastic की Name-PLate नेगेटिव होती है, उसे कभी यूज़ ना करें। ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप पत्थर की हो, मार्बल की हो या धातु की बनी हुई जो Name-PLate होती हैं बहुत अच्छी होती हैं। ग्लास की, शीशे की बनी हुई बहुत अच्छी होती हैं। लेकिन शीशे की जो बनी हुई होती हैं Name-PLate, उनको कोशिश करें कि ऐसी जगह पर ना लगाएँ जहां से दोनों तरफ से दिखता हो, क्योंकि वही अक्षर जो सामने से सीधे दिखेंगे वही पीछे से उल्टे दिखाई पड़ेंगे। बहुत बार लोग क्या करते हैं, मैंने देखा ऑफिस के अंदर अपना जो अपना दरवाज़ा होता है अंदर जाने का बाहर आने का, वो शीशे का बना होता है। उसके ऊपर वो क्या करते हैं, अपने धार्मिक प्रवृत्ति के कारण शुभ रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा, भाग्य को चमकाएगा, स्वास्तिक बना दिया करते हैं, ओम लिख देते हैं उसके ऊपर। लेकिन आप ध्यान करना, जिसने शीशे के ऊपर इस तरह से लिखा हुआ है तो वो बाहर से तो सीधा दिखाई दे रहा है, लेकिन अंदर से उल्टा दिखाई दे रहा है। अगर ऐसा बना लिया आपने तो मैं ये नहीं कहता उसको हटा दो, हटाना नहीं है, पीछे कोई पेपर लगा दो ताकि पीछे से वो विजिबल ना हो, दिखाई ना पड़े। अब हम Name-PLate के बारे में बात कर रहे थे, शीशे की यूज़ करें, ब्रास की यूज़ करें, पीतल की यूज़ करें, बहुत अच्छी रहेगी। चांदी सोने की ना लगाएं, घर के बाहर इन जो है जो कीमती धातुएं होती हैं इनका प्रयोग ना करें। अब साथियों दुविधा कहाँ पर आती है? Name-PLate के लिए दुविधा तब आती है जब आपने घर का कुछ एडोर किया होता है, उसको आपने कोई शुभ अंक या कोई चीज़ आपने इसमें लगाई होती है, कोई अपने शुभ सूचक लगाए होते हैं। जैसे घर के बाहर बहुत बार पंचमुखी हनुमान आपने यूज़ किए हुए हैं, गणेश जी की प्रतिमा यूज़ की है, अंदर बाहर बहुत बार की जाती है, ओम स्वास्थ्य भी यूज़ किए जाते हैं। अब सवाल क्या आता है मेरे पास कि सर ये बताओ, अपनी जो हमारी Name-PLATE है घर की, हम इनके ऊपर लगाएं या इनके नीचे लगाएं? साथियों बड़ी सीधी सी बात है कि गॉड यानी भगवान को तो हमारे ऊपर ही रहना है ना। तो अगर आपने ओम स्वास्तिक या गणेश जी या कोई आपने ऐसा शुभ सूचक लगा रखा है अपने घर के ऊपर, तो उसका जो हमारा जो Name-PLATE होगा वो उसके नीचे आएगा और ये जो शुभ सूचक हैं ये उसके ऊपर आएंगे। अगर अपने राइट साइड में या लेफ्ट साइड में भी आप अगर अपनी Name-PLATE लगाना चाहते हैं तो कोशिश करें कि राइट साइड में लगाएं। जैसे मैं अपने आपके घर के सामने खड़ा हुआ हूं तो मुझे आपकी जो Name-PLATE है वो राइट साइड में दिख रही है, ज़्यादा अच्छी रहती है। बुरी तो लेफ्ट साइड में भी नहीं है पर ज़्यादा अच्छी रहती है राइट साइड में। साथियों रात के अंधेरे में क्या होता है कि नेगेटिव एनर्जी विचरण करना शुरू कर देती हैं। अगर आपने अपनी Name-PLATE बनाई है, किसी भी, अ, मेटल से बनाई है, आपने ग्लास की बनाई हुई है या आपने बना रखी है वो वुड के ऊपर लकड़ी पर बना रखी है, तो कोशिश करें कि जैसी शाम होती है घर के बाहर, आप अपने घर के बाहर, अ, लाइट जलाते हैं, अंदर लाइट जलाते हैं आप, क्योंकि दो समय मिलते हैं, संध्या का समय होता है, तो अपने जो आपकी Name-PLATE है उसके आसपास उसके ऊपर भी लाइट करना ना भूलें। आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके जो है भाग्य को चमकाएगा। साथ साथ क्या है कि जो सड़क पे चलने वाले गली में जो आते हैं लोग, किसी कहीं मिलने किसी के पास आए, किसी काम से आए हैं, तो कई बार रात के अंधेरे में उनको मकान के नंबर दिखाई नहीं पड़ते, उनकी हेल्प हो जाएगी। अगर सब लोग अपने मकान के ऊपर थोड़ी सी लाइट डाल दें तो कितना, कितनी हेल्प रहेगी उन लोगों के लिए जो आपके वहाँ गली मोहल्ले में आए हैं, बाहर से आए हैं। मेहमान तो साथियों आपके भी हैं, हो सकता है पड़ोसी के घर आए हों, तो इतना ध्यान करें। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, माँ कश्चित् दुख भाग भवेत्। सबका भला सोचो, दुनिया में कोई दुखी ना हो। साथियों अगले वीडियो में फिर से आपसे मिलेंगे किसी ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दें मुझे आप परमिशन। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care. साथियों अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आपको ऐसा लगता है कि मैं आपको बहुत अच्छी जानकारी देता हूं, तो इनको आप लाइक करें, इनको शेयर करें, साथ में इनको सब्सक्राइब भी करें।